यह बात हम सभी जानते हैं कि सैमसंग कंपनी सैमसंग गैलेक्सी एक्स फोल्डेबल स्मार्टफोन बनाने पर काम कर रही है, लेकिन हमारे दिमाग में सवाल यह है कि जब वास्तव में यह स्मार्टफोन उपलब्ध कराया जाएगा। सैमसंग वाकई गैलेक्सी राउंड इंडस्ट्री में अग्रणी रहा है। ये एक ऐसा स्मार्टफोन है जो कि कर्व्ड डिस्प्ले के साथ था, लेकिन ये स्मार्टफोन ग्लोबल मार्केट में अपनी जगह नहीं बनाया था। अब सैमसंग के साथ अन्य स्मार्टफोन मेकर्स जैसे कि एलजी, एप्पल आदि भी फोल्डेबल स्मार्टफोन बनाने की ओर कार्यरत हैं, लेकिन हमारा मानना है कि सैमसंग कंपनी ही आपको सबसे पहले फोल्डेबल स्मार्टफोन उपलब्ध करवाने वाली पहली कंपनी हो सकती है। इसी वर्ष सितंबर में डोंग-जिन, सैमसंग के अध्यक्ष ने बताया कि वे 2018 में फोल्डेबल डिवाइस को लॉन्च करने की योजना बना रहे हैं। उद्योग के सूत्रों का दावा है कि सैमसंग डिस्प्ले ने पहले ही एक दशमलव शून्य आर कर्वेचर फोल्डेबल पैनल विकसित किया है। इसका मतलब है कि पूरी स्क्रीन किसी पेपर शीट की तरह फोल्ड हो सकती है। एक बिजनेस कोरिया की रिपोर्ट में बताया गया है कि सैमसंग फोल्डेबल डिस्प्ले स्मार्टफोन के लिए प्लास्टिक मटेरियल का इस्तेमाल करेगा। कंपनी ने इस तरह के डिवाइस से संबंधित कई टेक्नोलॉजी पेटेंट्स के लिए आवेदन किया है, लेकिन गैलेक्सी एक्स के साथ सभी तकनीकों को लागू नहीं किया जाएगा। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि सैमसंग 2018 में गैलेक्सी एक्स लॉन्च करेगा ताकि एप्पल और एलजी पहला फोल्डेबल स्मार्टफोन लॉन्च करने वाली कंपनियां न बन पाएं। हमने हाल ही में देखा है कि एप्पल ने आईफोन के लिए एक पेटेंट दायर किया है और ये अनुमान लगाया गया है कि एलजी डिस्प्ले एप्पल को फोल्डेबल पैनल्स की सप्लाई करेगा। फिलहाल एलजी डिस्प्ले 2018 में दो दशमलव पाँच आर कर्वेचर साथ अपना पहला फोल्डेबल पैनल लॉन्च करने की योजना में है और एक दशमलव शून्य आर कर्वेचर को 2019 में पेश किया जा सकता है। यह सभी रिपोर्ट्स इस बात की ओर इशारा करती है कि आने वाले सालों में हमें फोल्डेबल डिवाइस जरूर देखने को मिलेगा।